नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हिमांशु छाबड़ा और आप देख रहे हैं Ajayastromoneyguru। बात करेंगे यहाँ पे हम डिजिटल गोल्ड की कि डिजिटल गोल्ड में निवेश कितना सेफ है और कितना टैक्स लगता है, विस्तार से समझिए। डिजिटल गोल्ड खरीदना अब इतना आसान हो गया है कि लोग मोबाइल ऐप के जरिए भी इसे खरीद रहे हैं। डिजिटल गोल्ड खरीदने में बजट की कोई बाध्यता नहीं है, इसलिए भी ये लोगों को आकर्षित कर रहा है। अगर आप भी सोने में निवेश करना चाहते हैं तो आपके लिए डिजिटल गोल्ड भी एक बेहतर विकल्प हो सकता है। क्या आप भी सोने में निवेश करना चाहते हैं तो आपके लिए डिजिटल गोल्ड भी एक बेहतर विकल्प हो सकता है या नहीं हो सकता, ये सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है, क्योंकि डिजिटल गोल्ड में आखिर निवेश करना कितना सेफ है, ये लोगों का सबसे बड़ा सवाल है। विस्तार से समझने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। आजकल डिजिटल गोल्ड खूब चर्चाओं में है, काफ़ी लोग इसमें निवेश कर रहे हैं। साथ ही शेयर बाज़ार की अनिश्चितता और महंगाई की वजह से भी लोग इस तरफ आकर्षित हो रहे हैं। डिजिटल गोल्ड की परिभाषा कुछ ऐसे समझे कि ये डिजिटल वॉलेट में पड़े पैसे के जैसा है जो आपके पास तो है लेकिन आपकी जेब में नहीं। केवल एक रुपये से भी आप इसमें निवेश की शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन इसमें निवेश कितना सेफ है और इस पर कितना टैक्स लगता है, ये सबसे बड़ा सवाल है। आइए इस पर विस्तार से जानकारी आपको बताते हैं। डिजिटल गोल्ड खरीदना अब इतना आसान हो गया है कि लोग मोबाइल ऐप के ज़रिए भी इसे खरीद रहे हैं। डिजिटल गोल्ड खरीदने में बजट की कोई बाध्यता नहीं है, इसलिए भी ये लोगों को आकर्षित कर रहा है। जब हम सोना खरीदते हैं तो उसकी शुद्धता को लेकर चिंता करते हैं, लेकिन डिजिटल गोल्ड के मामले में ऐसा नहीं है। साथ ही इसकी सुरक्षा भी नहीं करनी पड़ती, यानी पूरी तरह आप निश्चित होकर ये खरीद सकते हैं। डिजिटल गोल्ड जैसे ही आप बेचते हैं आपको पूरा पैसा तुरंत ही मिल जाता है, यानी आपको ना तो किसी से तकादा करना है और ना ही पैसों को लेकर कोई चिंता करनी है। आपको बता दें, डिजिटल गोल्ड पर आपको तीन प्रतिशत जी एस टी देना होता है। मान लीजिए कि आपने एक हज़ार रुपये का डिजिटल सोना लिया तो आपको तीस रुपये जी एस टी में ही देने पड़ेंगे, वही आपको नौ सौ सत्तर रुपये का सोना मिलेगा। डिजिटल गोल्ड खरीदते समय आपको एक वन टाइम चार्ज देना होता है। इस चार्ज में ट्रस्टी फीस और ट्रांजैक्शन कॉस्ट से लेकर maintenance charge, processing fees, insurance और स्टोरेज चार्ज भी शामिल है। इसके अलावा डिजिटल गोल्ड की फिजिकल डिलीवरी लेने पर आपको डिलीवरी शुल्क भी देना पड़ सकता है। डिजिटल गोल्ड की बिक्री के मामले में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर फिजिकल गोल्ड की तरह ही टैक्स देनदारी बनती है, मतलब बीस फीसदी टैक्स प्लस आपको बता दें सरचार्ज और भी काफ़ी चीज़ें हैं। अगर डिजिटल गोल्ड तीन साल से कम अवधि तक ग्राहक के पास रहा तो इसकी बिक्री से रिटर्न पर सीधे तौर पर टैक्स नहीं लगता है। एक बड़ी बात यह भी है कि आप डिजिटल गोल्ड को पाँच साल से अधिक अपने पास नहीं रख सकते। अगर ऐसा आप करते हैं तो इसके लिए आपको चार्ज देना होगा। डिजिटल गोल्ड की देखरेख के लिए कोई नियामक नहीं है। सेबी और आरबीआई जैसी सरकारी संस्थाएं भी फिलहाल इसको रेगुलेट नहीं कर रही है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि डिजिटल गोल्ड में लोग अभी निवेश कर रहे हैं।
जल्द फैसला ले सकती है सरकार। क्रिप्टो करेंसी की तरह डिजिटल गोल्ड को लेकर भी निवेशकों से तमाम तरह के वादे किए जा रहे हैं। सरकार इन सब पर नज़र रख रही है और अब जल्द ही कोई नया फैसला भी इस पर आ सकता है। तो डिजिटल गोल्ड को लेके ये है सबसे बड़ा सवाल कि डिजिटल गोल्ड आखिर कितना सेफ़ है, इसमें निवेश करना कितना सेफ़ है, कितना टैक्स लगता है, कितना इसमें चार्ज लगता है। तो ये एक अपने आप में सबसे बड़ी बात है। अब डिजिटल गोल्ड जो है वो गिरवी रखकर आप अपना लोन भी पा सकते हैं। अलग अलग बैंक ने अलग अलग सुविधाएँ जो है वो शुरू की है। और आपको बता दें, गौरतलब है कि अब सॉवरेन बॉन्ड, गोल्ड ईटीएफ जैसे कई तरीकों से बड़े पैमाने पर डिजिटल गोल्ड में निवेश कर रही है। ऐसे निवेश में लोगों को फिजिकल गोल्ड नहीं मिलता, इसलिए उनके लिए गोल्ड लेना आसान नहीं था, गोल्ड लोन लेना आसान नहीं था। ऐसे निवेश पर बस सर्टिफिकेट मिलता है, तो उन्होंने कितना निवेश किया है ये सबसे बड़ा सवाल है। और आपको बता दें कि अब डिजिटल गोल्ड के बदले लोन लेना आसान हो गया है। आपको बता दें वही शिवालिक स्मॉल फिनेंस ने डिजिटल गोल्ड के बदले लोन देने की सेवा शुरू की है। सुविधा को लेकर बैंक ने financial technology company India gold के साथ साझेदारी भी की है। एक एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक ने एक बयान में कहा कि इस सहयोग के माध्यम से ग्राहक साठ हज़ार रुपये तक का लोन तत्काल ले सकेंगे। इसके लिए ग्राहक अपने डिजिटल तरीके से रखे सोने का उपयोग कर सकेंगे। इसी के साथ ही उपयोग करने के साथ साथ आपको बता दें, लोग अब इसका काफ़ी फ़ायदा उठा सकते हैं और काफ़ी बेहतर सुविधा लोगों को मिल सकती है। तो आप हमारे चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, पल पल के अपडेट पाइए और आखिर मार्केट में क्या कुछ उछाल है और कहाँ गिरावट है इसकी हम पल पल अपडेट आपको देंगे। बेल बटन पर टैप करना अपना भूलना। शुक्रिया।